palak ki kadhi बनाने के लिए मैंने लिया है तीन चम्मच बेसन और इसमें मैंने डाला है 300 ग्राम दही। अब हम इन दोनों का अच्छे से बिल्कुल मिक्स करेंगे, इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहें। और जब ये मिक्स हो जाएगा, इसमें मैं लगभग ढाई गिलास पानी डालूँगी और फिर से हम इसे दोबारा से मिक्स करेंगे। आप चाहो तो आ, मिक्सी का या आ, किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। और उधर मैं कढ़ाई रखूँगी गरम करने के लिए, उसमें मैंने डाला है लगभग तीन से चार चम्मच तेल। सरसों ऑयल का यूज़ किया है मैंने, आप किसी भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। एक डाला है मैंने इसमें तेज पत्ता और थोड़ा सा डालूँगी मैं ये धनिया, सूखी धनिया होती है वो डाली है। दो मैंने डाला है सूखी लाल मिर्ची और थोड़ा सा है ये मेथी दाना, लगभग आधा चम्मच है ये। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, मतलब लाल कर लेंगे। जब हमारे ये पक जाएगा तब मैं इसमें डाल दूँगी दो बारीक कटे हुए प्याज है ये। इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे, ब्राउन कर लेंगे प्याज को अपने। ये देखिए हमारी जब प्याज बिल्कुल ब्राउन हो जाएगी तब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। एक चम्मच है इसमें हल्दी पाउडर है, एक चम्मच मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच हींग का। हींग ज़रूर डालना है आपको। अभी देखिए मसाले हमारे जब मिक्स हो जाएंगे तब हम इसमें अपना बैटर डाल देंगे दही का और बेसन का, और इसे कंटिन्यू मिक्स, सॉरी आपको बिल्कुल जस्ट डालने से पहले गैस का फ्लेम स्लो कर देना और इसे कंटिन्यू हमें इस तरीके से मिक्स करते रहना है, वरना हमारी कढ़ी जो होती है फट जाती है। और लगभग तीन गिलास पानी मैंने इसमें और ऐड करा है, क्योंकि कढ़ी पकते पकते ना गाढ़ी हो जाती है, थोड़ा सा हम कढ़ी पानी वाली रखते हैं स्टार्टिंग में। उधर हम कढ़ी को पकने देंगे और इधर मैं पकौड़े की तैयारी करती हूँ। तो उसी पतीले में मैंने ले लिया है पालक के पत्ते। लगभग टोटल मैंने आधा किलो पालक लिया था, तो आधा पालक उसमें डाल देंगे, आधा पालक हम पकौड़े बना लेंगे। और इसमें मैं डालूंगी पाँच से छः चम्मच बेसन। पकौड़े बिल्कुल सेम आपको वैसे ही बनाने हैं जैसे आप आ, पालक के पकौड़े तैयार करते हो, बिल्कुल उसी तरीके से। थोड़ा धनिया धनिया का पाउडर डाला है एक चम्मच, एक चम्मच है ये मिर्ची का पाउडर, एक चम्मच हल्दी का पाउडर और थोड़ा सा डाला है मैंने इसमें ये सौंफ का पाउडर। और ये है नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। थोड़ा सा डाला है मैंने हींग और जस्ट मैं इसमें डालूंगी तीन से चार चम्मच दही। इसे भी हम मिक्स कर लेंगे बहुत अच्छे तरीके से। पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी पानी छोड़ता है पालक हमारा। और इधर देख लेते हैं अपनी कढ़ी, हमारी कढ़ी में उबाल आ गया है। जैसे ही आपकी कढ़ी में उबाल आ जाएगा वैसे ही आप इसमें नमक भी डाल दीजिए और साथ में अपने पालक के पत्ते भी डाल दीजिए। तो मैं नमक डाल चुकी हूँ, अब मैं इसमें पालक के पत्ते डालूंगी। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और तो एक पाव पालक के पत्ते इधर हैं कढ़ी में और एक पाव पालक के पत्ते उसमें हैं, पकौड़ों में हैं। तो उस हिसाब से आप अपना मेज़रमेंट रख लीजिए। और इसे हम मीडियम आंच पर पकने देंगे कढ़ी को लगभग दस मिनट के लिए और इसे कवर करके पकाएंगे हम ताकि हमारे पत्ते अच्छे से पक जाएं। और इधर हम पकौड़े रेडी कर लेंगे अपने।
ये देखिए हमारे पकौड़े भी बिल्कुल अच्छे से बन चुके हैं और इन्हें मैं डायरेक्ट इस कढ़ाई में हम डाल देंगे निकाल कर। दस मिनट हो चुके हैं, कढ़ी भी हमारी लगभग पक्की चुकी है, बट अभी हमें इसे और पकाना है, थोड़ा और गाढ़ी होने देंगे हम इसे। और अब मैंने पकौड़े भी डाल दिए हैं, थोड़ी सी धनिया डाल देंगे हम इसके अंदर और पकौड़े भी हमारे पक जाएं, इसलिए दस मिनट हमें इसे और पकाना है। तो थोड़ी थिकनेस भी आ जाएगी और हमारे पकौड़े भी अच्छे से नरम हो जाएंगे, कढ़ी में मिक्स हो जाएंगे। कवर करके फिर पका लेंगे अब हम इसे। चलिए दस मिनट तक के लिए हम इसे पकने देंगे। ये देखिए हमारी कढ़ी बिल्कुल बनके रेडी हो चुकी है और अब मैं इसे सर्व कर लूँगी एक बर्तन में या एक प्लेट में, कटोरी में। चलिए देख लेते हैं। अब हम इसे इस प्लेट में सर्व कर लेंगे। कढ़ी हमारी बहुत ही टेस्टी और यम्मी बिल्कुल बनके तैयार हुई है। आ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please like share and subscribe ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Bye bye.